हाय फ्रेंड्स, मैं हूं विकास। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि सैमसंग के फ़ोन में फ़ॉन्ट चेंज कैसे करें। सैमसंग के मोबाइल में फ़ॉन्ट कैसे चेंज किए जाते हैं, आइए जानते हैं। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की जो खाली स्क्रीन है, जहां पे कोई भी एप्लीकेशन नहीं है, वहां पे लॉन्ग प्रेस करना है। आपको मिलेगा यहाँ पे वॉलपेपर, थीम, विजेट्स और सेटिंग्स। आपको थीम वाले ऑप्शन पे आना है। यहाँ से हम थीम डाउनलोड कर सकते हैं, नए नए वॉलपेपर डाउनलोड कर सकते हैं और फॉन्ट भी हमको यहीं पर मिलेंगे। यहाँ पे आपको वॉलपेपर पे आना है। यहाँ पे आइए, आपको ऊपर मिल जाएगा फॉन्ट, वरना आप सर्च भी कर सकते हो। आपको फॉन्ट ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद थोड़ा सा वेट करना है। यहाँ पे आपके पास कुछ टॉप पेड फॉन्ट आ जाएंगे। आपको फ्री चाहिए तो फ्री को सिलेक्ट करिए, वरना फ्री सर्च करिए। दो ही यहाँ पे फ्री हैं। मैं फ्री सर्च करके देखता हूँ आता है कि नहीं। एफ आर डबल ई, तो हम सर्च करते हैं तो जो फॉन्ट फ्री होंगे आ जाएंगे। तो यहाँ पे कोई अवेलेबल नहीं है। ये वाला देखता हूँ मैं कैसा लगता है, मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ। यहाँ पे ज़्यादा चेंजिंग नहीं है। इंस्टॉल ऑप्शन पे टच करते हैं। आप यहाँ पे परचेज भी कर सकते हैं फॉन्ट, अगर आपको परचेज करना है तो। यहाँ पे अगर आप परचेज करना चाहते हो तो बहुत अच्छे अच्छे फॉन्ट भी यहाँ पे अवेलेबल हैं। आप कोई भी अच्छा सा फॉन्ट परचेज कर सकते हो। यहाँ पे उसका प्राइस लिखा है, ये चौवन रुपये का है, जैसे ये उनचास का, ये उनचास का, ये चौवन रुपये का। तो मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो मैं इसे ओपन करता हूँ। ये डाउनलोड हो रहा है फॉन्ट। जब ये डाउनलोड कंप्लीट हो जाएगा तो आपको इसे अप्लाई कर लेना है। अप्लाई करना सिंपल है। तो ये इंस्टॉल हो चुका है, अप्लाई कर लीजिए और अप्लाई करने के बाद आपके फ़ॉन्ट यहाँ पे आ जाएंगे। आप नया वाला फ़ॉन्ट लगा सकते हो और फ़ॉन्ट चेंज हो जाएगा। शायद आप समझ गए होंगे। तो देख सकते हो मेरा बैटरी परसेंटेज ऊपर आ रखा आ रहा है। सेटिंग में जाते हैं हम, सेटिंग में भी बहुत चीज़ें चेंज आएगी। ऐसे आप अपना फ़ोन चेंज कर सकते हो अपने सैमसंग के मोबाइल में। अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।